नमस्कार, 11 बज चुके हैं। बहुत बहुत स्वागत आपका News 24 पर। मैं आपके साथ पूजा राठौर शर्मा। तो Bharat Jodo Nyay यात्रा में शामिल होंगे नीतीश, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। 29 जनवरी को Bihar के किशनगंज पहुंचेगी Rahul Gandhi की Bharat Jodo Nyay यात्रा। 30 जनवरी को नीतीश कुमार यात्रा में शामिल होंगे। Bihar के पूर्णिया में यात्रा में शिरकत करेंगे नीतीश कुमार। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी सौरभ जुड़ गए हैं patna से। तो सौरभ, एक अच्छी खबर ये विपक्षी गठबंधन इंडिया के लिए कही जा सकती है, क्योंकि न्योता तो तमाम गठबंधन के घटक दलों को दिया गया, लेकिन कंफर्म अब तक किसी का नहीं है कि कौन पहुंच रहा है कौन नहीं। लेकिन नीतीश 30 तारीख को शिरकत कर रहे हैं।
जी बिल्कुल पूजा, सबसे बड़ी बात है कि नीतीश कुमार की नाराजगी जो है वो अब लगता है वो खत्म हो गई है। और कुछ दिन पहले बीजे Congress के जो प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह हैं वो जाकर खुद मुख्यमंत्री से मुलाकात मुख्यमंत्री आवास में उन्होंने किया था और न्योता भी दिया था। पहले ये तय था कि जो सत्ताईस जो पूर्णिया की रैली है वो 27 तारीख को होगी, यानी 27 जनवरी को होगी। और पहले से ये तय माना जा रहा था कि Rahul Gandhi की जो Bharat Jodo Nyay यात्रा है ये Bihar में 26 जनवरी को प्रवेश करेगी, लेकिन अब वो जो तिथि है यानी जो डेट है उसको बढ़ा दिया गया है। अब Rahul Gandhi की जो Bharat Jodo Nyay यात्रा है 29 तारीख को किशनगंज के रास्ते Bihar में प्रवेश करेगी और किशनगंज में 29 जनवरी को किशनगंज में एक सभा होगी। हालांकि वो बहुत बड़ी सभा नहीं होगी, लेकिन 30 जनवरी को पूर्णिया में एक बड़ी जनसभा होगी जिसमें ना केवल Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बल्कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के भी शामिल होने की संभावना है। हालांकि कल जो Congress ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था उसमें उन्होंने क्लियर कर दिया है कि नीतीश कुमार जरूर उस रैली में शामिल होंगे और टेंटेटिव यानी संभावित तौर पर उन्होंने लालू प्रसाद यादव का नाम लिया था, तेजस्वी यादव का नाम लिया था, लेकिन ये तय माना जा रहा कि 29 जनवरी को पूर्णिया में जो बड़ी जनसभा Congress की होगी उसमें न केवल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बल्कि राजद सुप्रीमो लालू यादव के साथ साथ डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी मौजूद रहेंगे। जी
बिल्कुल, तो देखिए, तो कहीं ना कहीं पूर्णिया की ये रैली बहुत मायने रखेगी सौरभ। और अगर वाकई में नीतीश कुमार के साथ साथ अगर आरजेडी भी शामिल हो जाती है तो बड़ा मैसेज विपक्षी गठबंधन की एकता का भी जाएगा।
जी बिल्कुल जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से महागठबंधन में या विपक्षी एकता में या विपक्षी गठबंधन में जो मतभेद की खबरें लगातार आ रही थी और खास तौर पर Bihar Bihar से वो खबर लगातार आ रही थी, तो निश्चित तौर पर सभी खबरों पर विराम लग जाएगा जब स्टेज पर यानी Rahul Gandhi के साथ साथ लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव होंगे, तो निश्चित तौर पर एक स्ट्रांग मैसेज पूरे राज्य में जाएगा कि सभी इंडिया गठबंधन के तमाम जो घटक दल है सभी एक साथ है। और सबसे बड़ी बात है कि पहले 27 जनवरी को बेतिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी रैली होने वाली थी, लेकिन उसकी भी तारीख अब बढ़ा दी गई है।
हम्म।
वो रैली यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बेतिया में रैली अब 4 फरवरी को होगी। तो निश्चित तौर पर एक तरीके से विपक्षी गठबंधन का यानी इंडिया गठबंधन का इसे मिशन 2024 का आगाज भी माना जाएगा, जब स्टेज पर न केवल Rahul Gandhi बल्कि नीतीश कुमार के साथ साथ लालू यादव और तेजस्वी यादव भी मौजूद रहेंगे। जी।
ठीक है, तो यानी एक बहुत बड़ा मैसेज यहां से देने की कोशिश होगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सौरभ इस तमाम जानकारी के लिए।